दोस्तों, हर साल दुनिया में करीब 80,000 लोग साप के डसने के वज़ा से मरते हैं। छोटे पानी में रहने वाले सापों से लेकर इनसान और घोड़े तक को खा जाने वाला यह जीव बहुत ही जादा जान लेवा होता है। तो आज हम जानेंगे कौन से ऐसे साप है जिनको देखते ही आपको बिना सोचे पूरी ताकत के साथ उल्टी दिशा में भागना शुरू कर देना है। क्योंकि ये है दुनिया के साथ सबसे ज़्यादा खतरनाक साप। द्र॥ी आज़नें जीवा है जाता है त blueberry कोड़ आज़रू से तो सामा जीकुली बनाने और ओंता सांक। ये कोब्रा आपकी आँखों को निशाना बनाता है इसके डस्ते ही आपको सांस लेने में तकलीफ, पैरलीसिस अटैक, भयंकर सरदर्द, उल्टी और चक्कर आना बहुत ही आम बात है और अगर काफी देर तक आपको डॉक्टर के पास नहीं ले जाया गया, तो आपकी मौत हो जाती है तो भईया, देखते ही पूरी ताकत लगा के उल्टी दिशा में भागिए ये एक ऐसा जानलेवा जेहरिला साप है जो आस्ट्रेलिया में पाया जाता है इसका नाम टाइगर स्नेक इसलिए पड़ा है क्योंकि इसके शरीर पे टाइगर की तरह धारिया होती है जो इसको जाडियों में और जंगल में छुपने के लिए मदद करती है दोस्तों इसका जेहर इतना खतरनाक होता है कि काटने के तुरन बाद ही शरीर का वो हिस्सा नम पड़ने लगता है ये सब होते ही इसका जेहर आपकी किडिनी पे अटैक करता है और 30 मिनट के अंदर अंदर आपकी मौत हो सकती है टाइगर सने एक थोड़ा शर्मीला टाइप का साप होता है पर अगर इसको आपने छेड़ दिया तो फिर समझीए ये आपको नहीं बक्षेगा इसका जेहर दुनिया के सबसे नियूरो टॉक्सिक जेहरों में से एक माना जाता है ब्लैक मामबा जमीन पर रहने वाले दुनिया के सबसे तेज साप है ये अफरिका में पाया जाता है ये इतना तेज है कि 20 किलोमेटर प्रती घंटी की रफतार से आपका पीछा कर सकता है इसके एक बार डसने में इतना जहर निकलता है कि उस जहर से 20-25 इंसानों की जाने जा सकती है और अगर बात डसने पर आ जाए तो एक बार में ये 12 बार डस सकता है मतलब आपको एक ही जगा पे ये 12 बार डस सकता है इसके काटने के पंदरा मिनिट के अंदर अंदर आपकी मौत हो सकती है और तो और डॉक्टर के पास जाने के बाद भी 50% लोगों की मौत निश्चित है तो बचने के लिए दुम दवा के भागने के अलावा आपके पास कोई उपाय नहीं है दोस्तो नमबर चार किंग कोबरा को किंग कोबरा इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये दुनिया का सबसे बड़ा कोबरा है ये इंडिया में बहुत जगा देखा जा सकता है हर साल इंडिया में लगभग 46,000 लोगों की किंग कोबरा के डसने के वज़े से जान जाती है इसके एक बार डसने से दो चम्मच के बराबर जहर निकलता है और इसका जहर सीधा आपके दिमाग पर असर करता है जिससे पूरा शरीर पैरलाइज हो जाता है किंग कोब्रा दुनिया का सबसे बड़ा जहरीला साब भी माना जाता है और इसकी लंबाई 25 फिट तक हो सकती है ये भी शरमीला टाइप का साब होता है पर इसका सामना अगर आप से हो गया तो ये है आपको बक्षेगा नहीं ये अपना फन फैला कर अपने शरीर को दिखाता है कि मैं बहुत बड़ा हूँ फिर तेजी से आपके तरफ डसने की लिए आता है इसका नियूरो टॉक्सिक जहर आपके शरीर को नीला करना चालू कर देता है और एक गंटी के अंदर आपकी मौत हो जाती है इसका शिकार होने वाले 85 प्रतिशत लोग मौत के घाट उतर जाते है इसका जहर एक कोब्रा के जहर से 16 गुना जादा जहरीला होता है इसके काटने पर आप पर्मनेंट कोबा में जा सकते है या फिर आपका दिमाग पूरी तरह से नम पड़ सकता है ये रात में शिकार करने वाला ऐसा साप है जो खुद ही की प्रजाती के दूसरे सापों तक को खा जाता है इसे कैनिबलिजम कहा जाता है तो दोस्तों इंडोनेशिया में अगर आप हैं तो रात को ध्यान से निकलिएगा नमबर दो डेथ आडर डेथ आडर दिखने में एक बहुत ही मोटा और बड़ा भारी ही खतरनाक साप है ये इतना खतरनाक है कि जिस जगा ये अटैक करता है उसी जगा दुबारा इतनी सटीकता से अटैक करेगा कि आप जपकेंगे और आपको पता भी नहीं लगेगा कि ये आपको दो टीम बार डस चुका होगा इसके काटने को दुनिया में सबसे ज़ादा खतरनाक माना जाता है इसके काटते ही इसका जहर आपके फेपडों पर अटैक करता है और आप सांस लेने में बहुत तकलीफ महसूस करेंगे ये सांप दूसरे सांपों को भी खा जाता है डेथ एडर दुनिया के सबसे तेज डसने वाले सांप के नाम से मशूर है ये ज़्यादा तर आस्ट्रेलिया के बहारी इलाकों में पाया जाता है इनलेंड ताइपान आस्ट्रेलिया के रेगिस्तानी इलाकों में पाया जाता है ये सांप बिना किसी शक के दुनिया का सबसे खतरनाक सांप है सिर्फ सांपों में ही नहीं बलकि रेप्टाइल्स प्रजाती में ये सबसे जहरीला रेप्टाइल माना जाता है हर चीज में दूसरे सापों से तेज मानो इसे बड़ी ही सोच समझ के बनाया गया हो इसके एक बार डसने में इतना जहर निकलता है कि उससे सौ इनसानों या फिर धाई लाग चूहों की जान ली जा सकती है ये साप एक कोबरा से पचास गुना जादा जहरीला होता है अगर ये साप आपको काट ले तो 100% याने की 100% आपकी 30 मिनट के अंदर अंदर मौत निश्चित है तो दोस्तों ये था आज का ग्यान अगली बार हम फिर से लोटिंगे किसी और टॉपिक के बारे में आपको जानकारी देने के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करिए और हाँ दोस्तों अगर आपको किसी टॉपिक पर वीडियो बनवाना है तो आप उसे कमेंट करिए अगली बार हम आपके नाम के साथ उस टॉपिक का वीडियो बनाएंगे